Hello friends, you are welcome to my YouTube channel BASICS A2Z। तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे मैक्स वेबर की सामाजिक क्रिया के बारे में। तो मैक्स वेबर से का हम लोग पहले भी अध्ययन कर चुके हैं, लेकिन आज हम उनके सिद्धांत सामाजिक क्रिया सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। तो देखते हैं, मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया को समाजशास्त्र की जो है केंद्रीय अध्ययन वस्तु माना है। मैक्स वेबर ने कहा कि जो समाजशास्त्र है वो समाज सोशल एक्शन यानी सामाजिक क्रिया के अध्ययन के बारे में ही है। और उन्होंने कहा ये उन्होंने उसकी वैज्ञानिक प्रकृति को दर्शाने के लिए सामाजिक क्रिया सिद्धांत का सहारा लिया, सोशल एक्शन प्रिंसिपल का सहारा लिया कि sociology is a science, ये शो करने के लिए। और इस प्रकार उन्होंने सामाजिक क्रिया के सिद्धांत का आदर्श प्रारूप का एक उनके प्रकार है। तो आइडियल टाइप्स, और उनके कई आइडियल टाइप्स इसके लिए तो फेमस हैं वो, जो आइडियल टाइप्स बनाए हैं उन्होंने, जैसे उनका ब्यूरोक्रेसी का आइडियल टाइप बहुत फेमस है, which we study in public ad. हाँ, तो ब्यूरोक्रेसी तो उनका काफ़ी फेमस है। इस तरीके से ये भी उनका एक आइडियल टाइप ही है मैक्स वेबर का सामाजिक क्रिया सिद्धांत का। और मैक्स वेबर ने अपने इस सामाजिक क्रिया सिद्धांत का जो है अपनी book the theory of social and economic organisation में इस सिद्धांत को जो है प्रतिपादित किया, the theory of social and economic organisation. Weber ने किसी क्रिया को सामाजिक क्रिया तभी कहा जा सकता है वेबर के अनुसार कि जब इस क्रिया को करने वाले व्यक्ति या व्यक्तियों द्वारा लगाए गए व्यक्तिनिष्ठ अर्थ या प्रतीकात्मक या सब्जेक्टिव मीनिंग के कारण यह क्रिया दूसरे व्यक्तियों के व्यवहार द्वारा प्रभावित हो, उसी के अनुसार उसकी गतिविधि निर्धारित हो। सामाजिक क्रिया मैक्स वेबर के अनुसार वही है जिसका कोई जो सामाजिक क्रिया करने वाला व्यक्ति उसका कोई न कोई अर्थ निकालता हो, वही है सामाजिक क्रिया। तो उसको एक सूत्र के रूप में उन्होंने दिखाया, व्यवहार गतिविधि प्लस कर्ता द्वारा दिया गया अर्थ, मतलब व्यवहार जो गतिविधि हो रही वो प्लस कर्ता द्वारा दिया गया उसका अर्थ, वही है सामाजिक क्रिया। तो इसको उन्होंने कहा सामाजिक क्रिया। और जो ये सामाजिक क्रिया है, ये नहीं कि इसके बारे में सिर्फ मैक्स वेबर ने ही कहा है। सामाजिक क्रिया के बारे में सबसे पहले जो विचार व्यक्त करने का श्रेय है वो जाता है आपके अल्फ्रेड मार्शल, अल्फ्रेड मार्शल को जाता है।
अल्फ्रेड मार्शल थे, उनको जाता है सबसे पहले। मार्शल के बाद विल्फ्रेड पेरेटो ने भी सामाजिक क्रिया का उल्लेख किया है। तो अब हम लोग पढ़ते हैं सामाजिक क्रिया की विशेषताएँ। तो सामाजिक क्रिया की विशेषताएँ क्या हैं? फर्स्ट, सामाजिक क्रिया दूसरे व्यक्तियों के भूतकाल, वर्तमान या भावी व्यवहार द्वारा प्रभावित हो सकती है। तो उसके एक सिंपल उदाहरण द्वारा हम ऐसे समझ सकते हैं कि भूतकाल में किसी ने आपको कोई गाली दी और आपको वो याद आ गया कि अच्छा तुमने मुझे वो गाली दी थी, तो उस तो आप उसके साथ उस बात को लेकर उससे मारपीट करना शुरू कर दें। तो ये एक सामाजिक क्रिया है, उससे कुछ हो रहा है ना, उसका कुछ अर्थ निकाले, जो गतिविधि हो रही है उसका कुछ न कुछ हमारे द्वारा जो करता जो कर रहा है उसके द्वारा कोई न कोई उसका अर्थ निकाला जा रहा है। तो एक ये है उसकी विशेषता सामाजिक क्रिया की। दूसरा है प्रत्येक प्रकार की सामाजिक क्रिया, प्रत्येक प्रकार की क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं है। मतलब कोई भी एक्शन ये नहीं कि सोशल एक्शन है। जैसे मान लीजिए बारिश के टाइम में बिजली कड़कती है आकाश में तो बच्चा एकदम डर जाता है, है ना। तो बिजली के कड़कने से बच्चे का डर जाना ये कोई सामाजिक क्रिया नहीं है। मतलब उन्होंने कहा कि अगर कोई निर्जीव वस्तुओं के द्वारा कुछ ऐसा होता है तो वो नहीं है। और उन्होंने इसका एक और भी उदाहरण दिया, अगर आप अकेले में बैठ के भजन कर रहे हैं भगवान का तो वो भी सामाजिक क्रिया नहीं है। तो आप गतिविधि तो कर रहे हैं लेकिन उसका कोई और वो कहीं से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। हाँ, अगर आप उस पुरोहित के द्वारा किसी के द्वारा यज्ञ कर रहे हैं, हवन कर रहे हैं, वो जो कैसा कुछ कर रहा है गतिविधि, उसके उस रिस्पॉन्स में हम कुछ कर रहे हैं तो वो है सामाजिक क्रिया। नंबर थ्री देखते हैं सामाजिक क्रिया की विशेषताओं में कि मनुष्य का प्रत्येक प्रकार का संपर्क भी सामाजिक क्रिया नहीं होता है, है ना। मतलब जैसे कोई दो लोग आपस में संपर्क में आए तो ऐसा नहीं कि वो ज़रूरी सामाजिक क्रिया है। तो इसका बहुत बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है। मान लीजिए दो साइकिल सवार जा रहे हैं और आपस में लड़ गए, ठीक है, उसके बाद वो लोग अपनी अपनी साइकिल उठाए और किसी से कुछ भी नहीं कहे और चले गए, तो ये सामाजिक क्रिया नहीं है। हाँ, वो सामाजिक क्रिया जब है जो वो साइकिल उठाएँ, एक दूसरे को कुछ कहें, कुछ लड़ाई झगड़ा हो, कुछ एक दूसरे के व्यवहार से एक दूसरे पर प्रभाव पड़े, तब हो सामाजिक क्रिया, अदरवाइज वो सामाजिक क्रिया नहीं है। फोर्थ, सामाजिक क्रिया न तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक सी क्रिया को कहते हैं। मतलब जैसे मान लीजिए सड़क पे कई लोग जा रहे हैं, बारिश का समय है, तो सब लोग मतलब ऑब्वियस सा है कि उस समय में मोस्टली लोग या तो रेन कोट पहने होंगे या तो छाता लेके जाएंगे। मान लीजिए बारिश आ गई तो सभी ने छाते लगा लिए, खोल लिए, तो ये सामाजिक क्रिया नहीं है क्योंकि ये वर्षा के प्रभाव के कारण ऐसा हुआ तो लोगों ने लगा लिया है।
ठीक है, और या जैसे मान लीजिए कोई जा रहा है कहीं और हमको भी जाना उधर, तो कोई आगे आगे जा रहा है जिस रास्ते पे, तो हम भी उसकी देखे देखे पीछे चलते जा रहे हैं, तो ये भी सामाजिक क्रिया नहीं है। हाँ, अगर मान लीजिए एक जैसे स्कूल में कोई ड्रिल कराई जाती है, कोई भी एक्सरसाइज या कुछ कराया जाता है, तो टीचर करता है, उसके व्यवहार से टीचर को देख के बच्चे भी करते हैं, तो ये है सामाजिक क्रिया, क्योंकि उसके व्यवहार से वो भी देख के प्रभावित हो रहे हैं, है ना, दूसरों एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं, तो वो सामाजिक क्रिया है। अब देखते हैं हम लोग मेन क्या है, सामाजिक क्रिया का आदर्श प्रारूप क्या है जो मैक्स वेबर ने दिया। तो सामाजिक क्रिया के आदर्श प्रारूप में वही क्रिया के प्रकार हैं जो मैक्स वेबर जी ने दिए हैं। तो वो चार तरीके के हैं क्रिया उन्होंने जो दी हैं, तो उसमें से फर्स्ट वन इज तार्किक क्रिया, रैशनल एक्शन, या उसे कहते हैं ज्वेक रैशनल एक्शन। तो हम लोग ज्वेक वर्ड भी याद रख लें, रैशनल एक्शन, तार्किक क्रिया। तो समझ से सीधी सी बात है, जब कह रहा है तार्किक यानी सोच समझ कर कोई लक्ष्य हम निर्धारित कर रहे हैं तो उसके लिए सोच समझ कर काम करें। तो तार्किक क्रिया में क्या है, इसमें कर्ता द्वारा सचेत और योजनाबद्ध रूप से लक्ष्य तथा साधनों को ध्यान में रखकर किया जाता है, ऐसी क्रिया है। इसको गोल ओरिएंटेड एक्शन भी कहते हैं। और वेबर के अनुसार जो कर्ता के ज्ञान के आधार पर करते हैं, वेबर कह रहे हैं तार्किकता जो है कि उसकी रैशनैलिटी, मान लीजिए आपके नज़र में वो जो कार्य कर रहा है उसकी रैशनैलिटी कुछ नहीं है, लेकिन जो कर्ता कर रहा है उसके ज्ञान के आधार पर वो रैशनल है तो ठीक है। मान लीजिए जो छोटे बच्चे काम करते हैं तो उन, वो अपनी तार्किकता से कर रहे हैं, हो सकता है हम लोगों के नज़र में वो बेवकूफ़ी हो, लेकिन जो वो कर रहा है गतिविधि उसमें वो रैशनैलिटी है, तो उसके लिए वो सामाजिक क्रिया है। मतलब ना कि अवलोकनकर्ता के दृष्टिकोण से, ऐसा नहीं कि अब जो हम देख रहे हैं उसके हिसाब से रैशनल होनी चाहिए, नहीं, जो कर रहा है उसके हिसाब से, उसकी ज्ञान के हिसाब से रैशनल होनी चाहिए। तो वो है सामाजिक क्रिया, जो एक रैशनल या तार्किक क्रिया। दूसरी है मूल्यांकनात्मक क्रिया। तो हम लोग दूसरी देखते हैं मूल्यांकनात्मक या इवैल्यूएटिव एक्शन, इसका नाम है वर्ट रैशनल एक्शन। तो देखिए मूल्यांकन मतलब वैल्यूज, मूल्य, जो मूल्य है वो, तो जो क्रिया नैतिक, धार्मिक, कलात्मक या आदर्शात्मक आधार पर की जाती है, जिनके पीछे तर्क का होना कोई आवश्यक नहीं है, जो हमारे पुराने समय से चले आ रहे हैं सब उनके आधार पर, जो पुराने समय से मूल्य चले आ रहे हैं उनके आधार पर। जैसे कहा जाता है कि कोई जहाज़ का कप्तान है, है ना, तो वो अगर जहाज़ डूब जा रहा है तो वो उसमें से बच के सबको निकाल देगा, लेकिन खुद बच के निकलने की कोशिश नहीं करता है। इससे उसको लगता है कि मेरी समाज में बदनामी होगी कि कैसा कैप्टन है, जहाज़ को डुबा दिया, तो वो उस जहाज़ के साथ खुद भी डूबकर मर जाना पसंद करता है। तो ये है क्या, वो उतना मतलब आदर्शों से बंधा हुआ है तो ऐसा कार्य करता है, इसके पीछे कोई तर्क नहीं है। तो ये है मूल्यांकनात्मक क्रिया, यानी मूल्यों से बंधा हुआ है ये। अगला देखते हैं हम लोग, भावनात्मक या संवेगात्मक, यानी कि अफेक्टिव एक्शन, जो भावों से बंधा हो, भावनात्मक संवेगात्मक यानी कि इफेक्टिव एक्शन, अफेक्शन, स्नेह, प्यार, भावा, भाव। तो इसमें क्या है, जो हमारे भाव हैं ये सब आते हैं, जैसे प्रेम, दया, घृणा, सहानुभूति, क्रोध आदि के वशीभूत होकर हमने जो क्रियाएं की वो आती हैं संवेगात्मक क्रिया या भावात्मक क्रिया या अफेक्टिव एक्शन में। मान लीजिए हमें किसी ने कुछ उल्टा सीधा कह दिया और हम गुस्से में आके हमने उसको मार दिया, जैसे आए दिन केस आते हैं पेपर में, किसी ने कुछ कह दिया तो हमने उसको जिस तरीके से हो सकता मार मारपीट करी या मार ही दिया, हत्या कर दी, ये हो सकता है। तो ये ऐसी आती हैं भावनात्मक क्रिया या संवेगात्मक क्रिया। तो लास्ट देखते हैं हम लोग, लास्ट वन is जो है परंपरागत क्रियाएं। परंपरागत क्रियाएं ट्रेडिशनल एक्शन, जो परंपरा से बंधे आ रहे हैं, जिनका संबंध प्रथाओं, परंपराओं, प्राचीन काल से चले आ रहे व्यवहारों, विश्वासों से होता है, उनको परंपरागत क्रियाएं कहते हैं। जैसे अभी तक चला रहा है मृत्यु भोज, श्राद्ध एवं तर्पण। जबकि आजकल अब नए समाज में लोग कह रहे हैं कि इसका कोई मतलब नहीं है कि जब व्यक्ति जीवित था तब तो उसकी सेवा करी नहीं, उसके मरने के बाद मृत्यु भोज में खूब देख वाहवाही लूटने के लिए कर रहे हैं ढेर सारा, तो इसका क्या मतलब? कुछ नहीं। जब जब हमारे बुजुर्ग जीवित हैं उस समय हम कुछ नहीं कर रहे हैं, बाद में श्राद्ध, मृत्यु भोज, तर्पण कर रहे हैं, पहले तो उनको आदर सम्मान दिया नहीं तो उसका कोई मायने नहीं है। तो अब आजकल ये सब चल रहा है, लेकिन अभी भी ये परंपरा से चलता आ रहा है तो लोग इसको समाज में कर रहे हैं। तो दोस्तों आपने देखा क्रिया, जो सामाजिक क्रिया का आदर्श प्रारूप था मैक्स वेबर का, तो उसमें वही चार प्रकार की क्रियाएं हैं: तार्किक क्रिया, मूल्यांकनात्मक क्रिया, भावनात्मक क्रिया और परंपरागत क्रियाएं। और उसका इंग्लिश में भी नाम याद कर लीजिए आप, ज्वेक रैशनल या रैशनल इवैल्यूएटिव एक्शन या वर्ट रैशनल, और third one is affective action and fourth one is traditional action, है ना। जैसे ट्रेडिशनल एक्शन में ये भी एक है एग्जाम्पल इसका कि अपनी जाति में ही विवाह करना, ये भी है। तो I hope friends आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, कोई बहुत कठिन नहीं था, सब चीज़ सिंपल ही थी। बस यही है कि मेमोराइज़ करना है, ध्यान रखना है कि हम कि किसके बारे में पढ़ रहे हैं, है ना। मैक्स वेबर की पढ़ रहे हैं तो उसमें क्या-क्या है। Thank you friends.